नमस्कार दोस्तों, Surendra study solution YouTube channel में आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं ज्योग्राफी के वो क्वेश्चन जो अभी एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। HSSC Group D का जो एग्जाम चल रहा था उन शिफ्टों में जो क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं वो सभी क्वेश्चन एक साथ लगा दिए गए हैं। अभी उनको डिटेल में हम करने जा रहे हैं ताकि आने वाले एग्जाम में जो एसआई का एग्जाम है या HCS का है या भावी कोई भी जो एच टेट की परीक्षा है तो उनमें क्वेश्चन उन्हीं से रिलेटेड पूछा जाएगा। तो उस टॉपिक को अच्छे से डिफाइन करेंगे क्वेश्चन के साथ साथ, तो आने वाले एग्जाम में आपका एक दो क्वेश्चन होने की उम्मीद बन जाती है अच्छे वाली। तो देखते हैं क्वेश्चन है यहाँ पर, बायोम के प्रकारों के बारे में निम्नलिखित विवरण पढ़िए। तो एक कहता है दक्षिण अफ्रीका की घास भूमियाँ वेल्ड कहलाती हैं, दो कहता है उत्तरी अमेरिका की घास भूमियाँ प्रेरी कहलाती हैं, और तीन कहता है ये दोनों शीतोष्ण कटिबंध घास भूमियाँ बायोम हैं। तो जो आंसर बन रहा है यहाँ पर वो डी बन रहा है आपका, उक्त सभी। तो हम जब ज्योग्राफी में पढ़ते हैं कर्क रेखा मकर रेखा के बीच का जो इलाका है वो उष्ण होता है और वहाँ पर जो घास भूमियाँ होती हैं वो उष्ण घास भूमि होती हैं, और उनसे ऊपर जो ध्रुव की तरफ एरिया होता है उसमें शीतोष्ण घास भूमि होती हैं। तो उत्तरी अमेरिका की पोजीशन आप देखेंगे कर्क रेखा से ऊपर की ओर है, दक्षिणी अफ्रीका की पोजीशन मकर रेखा से नीचे की ओर है। तो अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। हिमालय पर्वत और इनकी नदियों के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और सही का सही को चुनें। तो हिमालय पर्वत युवा, कमजोर और अपनी भूगर्भिक संरचना में लोचसित है। बी कहता है हिमालय को तेज बहती नदियों में काट छांट दिया है जो युवावस्था में है। तो जो आपका हिमालय माउंटेन है वो यूथ एंड फोल्डेड माउंटेन है। तो आंसर यहाँ पर दोनों सही है, तो डी आंसर बन रहा है इस क्वेश्चन का आपका। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित पर विचार करके सही चुनिए। तो ये कहता है बराक नदी मणिपुर और मिजोरम में बहती है। बी कहता है पटकोई, बूम, नागा पहाड़ियाँ और लुसाई निमन पहाड़ियाँ जो जूम की कृषि करने वाले जनजातीय समूह द्वारा आवास आवासित है। तो यहाँ आंसर आपका सी बनता है, ए और बी दोनों सही हैं। तो यहाँ से क्वेश्चन देख पा रहे हैं आप, जूम की खेती। तो आने वाले एग्जाम में पूछ सकता है कि जूम की खेती कहाँ होती है। तो उत्तर पूर्वी राज्यों में जूम की खेती होती है और जो एक शिफ्टिंग कल्टीवेशन होती है, स्थानांतरित कृषि, जिसे अनेक क्षेत्रीय नामों से भी जाना जाता है। जैसे राजस्थान में इसे बतरा कहते हैं, दक्षिण भारत में इसे जारा कहते हैं, केरल में इसे कुमारी कहते हैं। तो ऐसे अनेक नाम हैं। तो ये जूम की खेती से अभी तक क्वेश्चन पूछा जा रहा था। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, रबी की फसलें। तो रबी की फसलें खालिस्तान के अंत में बोई जाती हैं। तो अभी जो सीजन चल रहा है रबी की फसल का सीजन शुरू हो चुका है। तो धान की कटाई हो चुकी है और गेहूं की बुआई शुरू हो चुकी है। तो रबी की फसल का जो सीजन है वो अक्टूबर के अंत में शुरू हो जाता है। अब बात करते हैं क्वेश्चन नेक्स्ट की। तो प्रसिद्ध The jungle book Madhya Pradesh के कान्हा बाघ संरक्षण क्षेत्र से जुड़ी कहानी है। बाद में जिस पर 2016 में एनिमेटेड फ़िल्म भी बन, बनी, जिसके लिए उसे ऑस्कर पुरस्कार मिला। किसके द्वारा लिखी गई है? तो रुडयार्ड किपलिंग के द्वारा ये लिखी गई है। तो ये एक एनिमेटेड मूवी देखा था आपने जो शेर सिंह करके आया था, द जंगल बुक के ऊपर बनाई गई थी। तो अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। निम्नलिखित हिमालय पर्वतीय पहाड़ियों में से कौन हिमालय के म्यांमार भाग में संलग्न नहीं है? तो यहाँ देखेंगे आप जो पूर्वांचल में आती हैं पटकोई नागा लुसाई, तो पटकोई अरुणाचल प्रदेश में है, नागा नागालैंड में है और लुसाई मिजोरम में है। तो वो सीमा पर म्यांमार से लगती है, तो ये तीनों पहाड़ियाँ उससे म्यांमार से लगती हैं। तो जैंतिया, तो गारो खासी जैंतिया पहाड़ियाँ मेघालय में आती हैं, तो जैंतिया मेघालय में है तो जो उसकी सीमा से नहीं लगती। तो आंसर क्या बना यहाँ पर? जैंतिया बना। क्वेश्चन नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी एक पश्चिम की ओर बहने वाली नदी नहीं है? तो ये क्वेश्चन काफ़ी डिफिकल्ट लगता है। जो नदियाँ पूछी गई हैं वो लोकल रिवर हैं जो तमिलनाडु कर्नाटक में बहती हैं। तो जो नेत्रावती नदी, काली नदी और पंप पवन नदी हैं ये अरब सागर में गिरती हैं। तो अरब सागर गिरती है तो भारत में की पोजीशन को देखते हुए अरब सागर कहाँ है? पश्चिम की ओर है, तो ये पश्चिम की ओर गिरती हैं। जो वेपर नदी है ये मनार की खाड़ी जो श्रीलंका की तरफ है तो उस तरफ गिरती है, तो वेपर नदी इसका राइट आंसर होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में केंद्र सरकार ने तीन राष्ट्रीयकृत बैंकों को विलीन कर एसबीआई के बाद भारत का दूसरा सबसे बड़ा बैंक बनाने का निर्णय लिया है। तो निम्नलिखित में से कौन सा उस सूची में शामिल नहीं है? तो देना बैंक, विजय बैंक व बैंक ऑफ बड़ौदा मिलकर एक बड़ा बैंक बनने जा रहे हैं। जो अभी तक जो सबसे बड़ा बैंक माना जाता है वो एसबीआई, तो उसके बाद उसका दूसरा नंबर होने वाला है। तो कॉरपोरेशन बैंक इसमें नहीं आता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, गेहूं की कृषि के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। तो गेहूं से जुड़ी बातें देखते हैं। गेहूं को अति भारी वर्षा और गेहूं को अति भारी वर्षा और अति उच्च तापमान की जरूरत होती है, जो गलत है। दो कहता है भारत में गेहूं सामान्यतः शीत ऋतु में उगाया जाता है। तो अभी शीत ऋतु शुरू होने वाली है, गेहूं उगाया जाता है, तो यहाँ पर राइट आंसर दो बनता है। तो केवल जो दो है वो क्या है? सही है। और यहाँ पर जो राइट आंसर है वो केवल दो वाला है, जो ये रॉन्ग लग गया है डी, तो राइट आंसर इसका बी बन रहा है दो। तो भारत में गेहूं सामान्यतः शीत ऋतु में उगाया जाता है। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। भारत और खालिस्तान के बीच ताशकंद समझौता हस्तांतरित हुआ था। तो ये पाकिस्तान, भारत पाकिस्तान शांति को लेके ताशकंद समझौता हुआ था। इसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। निम्नलिखित पर विचार करें, सांभर झील लवणीय झील है, चिल्का झील मीठे पानी की झील है और वेम्बानंद झील पश्च जल झील है। तो सांभर झील है जो लवणीय है, सही है। चिल्का झील मीठे पानी की नहीं हो सकती क्योंकि ये उड़ीसा में है, समुद्र के तट पर है और ये कैसी झील है, एक लैगून झील है। और वेम्बानाड झील आपकी केरल में है जहाँ पर कोचीन बंदरगाह भी है। तो इसका जो आंसर बनेगा वो जो सही पूछा है इसने तो बी आंसर बनेगा जिसमें एक और तीन सही है। अब बात करते हैं क्वेश्चन नेक्स्ट की। तो सहारा मरुस्थल के संबंध में निम्नलिखित कथन पढ़िए। तो यह नौ देशों में फैला है, इसका क्षेत्रफल संपूर्ण भारत के दो गुने से भी ज़्यादा है। तो हम भारत का क्षेत्रफल की बात करते हैं, बत्तीस लाख सतासी हज़ार दो सौ तिरसठ किलोमीटर है। और जहाँ सहारा मरुस्थल का रेगिस्तान की बात की जाती है तो वो चौरासी लाख वर्ग किलोमीटर स्क्वायर जो है, किलोमीटर स्क्वायर एरिया है। उसके अकॉर्डिंग आप देख पा रहे हैं ये दुगना नज़र आ रहा है, लेकिन यह नौ देशों में फैला है तो कहीं कहीं ये दस ग्यारह देश भी नज़र आ जाते हैं। तो यह ये क्वेश्चन डाउट में है, तो यहाँ पर केवल दो भी हो सकता है और दोनों भी सही हो सकता है। तो वो बाकी देखेंगे जो आंसर किया आएगा तो राइट आंसर क्या लगाता है। अब आता है नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित को उनके युग्मों से मिलाइए। तो जैवमंडल किसे कहते हैं, वायुमंडल किसे कहते हैं, जलमंडल किसे कहते हैं, पर्यावरण किसे कहते हैं। तो इनमें आसान सा आपको लग रहा है पर्यावरण, तो पर्यावरण देख लेते हैं पहले किसके लिखा है। तो पृथ्वी को आवृत करने वाला वायु का आवरण, तो envelope of air surrounding earth is called atmosphere. तो यहाँ पर जो चौथा ऑप्शन है उसका आंसर ए आना चाहिए। तो जब आंसर देख चेक करते हैं हम तो चौथे में ए आना चाहिए। तो यहाँ पर देख पा रहे हैं आप, तो जो चौथे नंबर का है उसमें एक आना चाहिए। तो कौन सा राइट बन रहा है यहाँ पर देख पा रहे हैं आप। तो यहाँ पर देखते हैं वायुमंडल, तो दो वायुमंडल पे है, तो वायुमंडल के सामने कौन आएगा, एक आएगा। तो यहाँ पर देखते हैं एक ही ऑप्शन में है, तो एक के सामने जो आप देख पा रहे हैं यहाँ पर, तो एक के सामने कौन नजर आ रहा है, दो। तो यहाँ पर ऑप्शन डी सही बनता है आपका। तो यहाँ पर देख पा रहे हैं आप वायुमंडल का संबंध इससे बन रहा है, तो पृथ्वी को आवृत करने वाला वायु का आवरण क्या कहलाता है, वायुमंडल। तो दो के सामने एक, तो ये आंसर बना आपका डी। तो अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है वायु की गति मापने का यंत्र क्या है। तो एनीमोमीटर वायु मापने का यंत्र है, तो वायु की गति मापने का यंत्र है। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो वह फसल जो जून में वर्षा के आरंभ के समय बोई जाती है और नवंबर माह में काटी जाती है वह कौन सी कहलाती है? तो खरीफ की फसल। इसे वर्षा ऋतु की फसल भी कहा जाता है क्योंकि दक्षिणी पश्चिमी मानसून के आने के समय ये बोई जाती है और दक्षिणी पश्चिमी मानसून के लौटने के बाद ये काटी जाती है। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। हिमालय क्षेत्र जहां ब्रिटिश उपनिवेशी प्रशासन विशेष आकर्षित हुए और तत्पश्चात इस क्षेत्र में महत्वपूर्ण हिल स्टेशन जैसे धर्मशाला, मसूरी, शिमला, कौसानी और छावनी कस्बे और स्वास्थ्य आश्रय जैसे शिमला, मसूरी, कसौली, अल्मोड़ा, लैंसडाउन आदि राखी और रानीखेत आदि विकसित हुए। यहाँ संदर्भित क्षेत्र है तो ये लघु क्षेत्र लघु हिमालय के अंदर आता है।